Hi everyone, welcome back to my channel AZHAR CONCEPT CLASSES। आज के इस लेक्चर में हम Cremers रूल पढ़ेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हर साल एक क्वेश्चन ज़रूर इसके ऊपर आता है। तो Cremers रूल है क्या और हम इसका यूज़ क्यों करते हैं वो समझेंगे। सबसे पहले अगर हम यूज़ की बात करें तो हम फाइंड करते हैं लीनियर इक्वेशन दो या तीन वेरिएबल का, ठीक है। तो यूज़ हो जाएगा अपना to find the value of linear equation in two and three variable. Okay, चलिए हम एक एग्जांपल लेते हैं और आ, कि प्रोसेस क्या है वो समझेंगे। सबसे पहले हम एक इक्वेशन लेते हैं a one x plus b one y is equal to c one. ये एक इक्वेशन है। दूसरा इक्वेशन हो जाएगा a two x plus b two y is equals to c two, ठीक है। अगर आपको इक्वेशन में इस तरफ सी वन लिख के इक्वल टू जीरो है तो आपको पहले ये फॉर्मेट में बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले अगर ऐसा दिया है हमको एक्स और वाई फाइंड करना है तो हम एक डेल्टा डिटर्मिनेंट बनाएंगे, ठीक है। उसमें कांस्टेंट सी वन सी टू को छोड़ के एक्स और वाई का कॉफिशिएंट लिखेंगे। इक्वेशन वन में ए वन और बी वन एक्स का कॉफिशिएंट है, a one b one. Equation two में ए टू और बी टू, तो ये ए टू बी टू को लिख लिए, इसका वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करते हैं ए वन को बी टू से, तो ये ए वन बी टू हो गया माइनस ए टू को बी वन से, ए टू बी वन, ठीक है। अब क्या करेंगे, कैपिटल एक्स लिखेंगे। कैपिटल एक्स में क्या करेंगे, एक्स का कोफिशिएंट छोड़ देंगे तो ए वन ए टू छोड़ देंगे, तो उसके जगह पर लिखेंगे क्या, तो उसके जगह पर सी वन सी टू लिखेंगे। तो ये सी वन ये सी टू, बाकी बचा b one b two, y का कोफिशिएंट वैसे ही रह जाएगा। तो सॉल्व करेंगे तो ये सी वन बी टू हो जाएगा, c one b two minus c two b one, c two b one, ठीक है। इस तरीके से फिर हम क्या करेंगे, वाई निकालना है तो कैपिटल वाई मान के इस बार वाई का कोफिशिएंट के जगह पर क्या लिखेंगे, सी वन सी टू, एक्स का जैसा ए वन बी टू था वैसे ही ए वन ए टू लिख देंगे, ठीक है। इसको सॉल्व करें तो ए वन सी टू हो जाएगा माइनस ए टू सी वन हो जाएगा, ए टू सी वन, ठीक है। अब हमको क्या चाहिए, स्मॉल एक्स चाहिए तो capital X by determinant, small y चाहिए तो कैपिटल वाई बाई डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो आपको पता वैल्यू कितना है एक्स का, तो एक्स का वैल्यू है c one b two minus c two b one, c one b two minus c two b one by delta का वैल्यू कितना है a one b two minus a two b one, ये हो गया हमारा एक्स, ठीक है। उसी तरीके से वाई निकालना होगा तो क्या करेंगे, वाई के लिए वाई का वैल्यू कितना है a one c two, a one c two minus a two c one, ये वाला value by a one b two minus a two b one, ये हमारा वाई हो जाएगा। ये प्रोसेस है क्रेमर्स रूल का। आइए एक क्वेश्चन करते हैं और क्वेश्चन के थ्रू समझेंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब हम दो इक्वेशन लिए हैं, two x plus y is equal to ten, ये एक पहला इक्वेशन है, और three x minus y equal to twenty, ये दूसरा इक्वेशन, ठीक है। अब ये क्वेश्चन आपको कुछ इस तरीके से भी दिया रह सकता है कि two x plus y minus ten equal to zero और three x minus y minus twenty equal to zero. क्या हम इस इक्वेशन को ऐसा लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं, लेकिन अगर ये भी क्वेश्चन में रहेगा ना तो आपको पहले इस तरह का स्टैंडर्ड फॉर्म में लाना पड़ेगा क्रेमर्स रूल के लिए, ठीक है। तब हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या बोले, एक डिटर्मिनेंट बनाएंगे डेल्टा। डेल्टा बनाने के बाद कांस्टेंट टर्म टेन और ट्वेंटी को छोड़ के एक्स और वाई का कोफिशिएंट लिखना है। तो एक्स का कोफिशिएंट टू, वाई का कोफिशिएंट वन, ये टू और वन हो गया। फिर दूसरे इक्वेशन में थ्री और माइनस वन हो गया, सॉल्व कर लेंगे। टू को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, फिर थ्री को वन से minus three into one, two into minus one minus two minus three is equal to minus five, ये बन गया डेल्टा। अब कैपिटल एक्स मानते हैं। कैपिटल एक्स में क्या करें, एक्स का टर्म की जगह पर टू थ्री की जगह पर कांस्टेंट टेन और ट्वेंटी हो जाएगा, और वन वन वैसे ही वन और माइनस वन, ठीक है। टेन को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, माइनस ट्वेंटी को भी वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ten into minus one minus ten minus twenty into one minus twenty equal to minus thirty. अब क्या करना है, कैपिटल वाई फाइंड करना है। क्या वाई के लिए क्या करेंगे, इस वाले में टू थ्री एक्स का कोफिशिएंट वैसे ही वाई के कोफिशिएंट की जगह पर कांस्टेंट टर्म टेन और ट्वेंटी लिख देंगे। इसको भी सॉल्व करते हैं, two into twenty minus three into ten, cross multiplication, two into twenty forty minus three into ten thirty equal to ten, ठीक है। अब हमको फॉर्मूला क्या पता है कि x is equals to capital X by delta and y is equals to capital Y by delta, ठीक है। तो x के लिए x का वैल्यू कितना था, x का वैल्यू माइनस थर्टी था, यहाँ हम लोग निकाल चुके। तो ये माइनस थर्टी बाई डेल्टा कितना है, डेल्टा है आपका माइनस पाँच। उसी तरीके से y के लिए क्या करेंगे, y कैपिटल वाई टेन है और डेल्टा माइनस पाँच। चलिए सॉल्व करते हैं। पाँच से छः बार में कट गया, माइनस माइनस कट गया, एक्स इज इक्वल्स टू छः हो गया। वाई का वैल्यू पाँच से दो बार में कट गया, minus two, y is equals to minus two, ठीक है। तो ये आपका एक्स और वाई फाइनल आंसर हो गया। आप चाहें तो इसको एलिमिनेशन मेथड से क्रॉस वेरिफिकेशन भी कर सकते हैं, ठीक है।